आज मैं आप लोगों को इंडियन बाइक ड्राइविंग के अंदर हमारे प्रभु श्री राम जी का अयोध्या मंदिर दिखाने वाला हूँ। अगर आप भी मेरी तरह Indian bike driving 3D के दीवाने हो तो चलिए आज मैं आप लोगों को हमारे प्रभु श्री राम जी के दर्शन कराने वाला हूँ। सबसे पहले तो गाइस मैं अपने रूम के अंदर जाता हूँ तो भाई मुझे पता चलता है भाई यहाँ पर किसी ने फ़ैन को ऑन कर दिया है, तो चलिए हम इसको बंद करते हैं। एंड अभी मेरा यहाँ पे मैं सोच रहा हूँ भाई बाइक से चला जाऊँ, लेकिन मैं बाइक से नहीं जाऊँगा। वैसे बाइक से जल्दी पहुँच जाएंगे, लेकिन भाई क्या होता है ना, जो रास्ता है ना राम मंदिर का वो काफ़ी दूर है और हाईवे पे काफ़ी सारा वाहन चलता है, तो वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम होगा, इसलिए मैं अपनी फॉर्चूनर को लेके चलता हूँ भाई, क्या काम में आएगा। अभी मैं अपनी कार के अंदर बैठ गया हूँ, तो चलिए आपको भी लेकर चलता हूँ भाई। पाँच सौ वर्षों का इंतजार खत्म हुआ है एंड साथ में मैंने काफ़ी ज़्यादा दिमाग लगाया है भाई, काफ़ी सारा मशक्क़त किया है, तब जाकर मुझे राम मंदिर मिला है। मैंने भाई काफ़ी ज़्यादा टाइम बिताया है। इंडियन बाइक में जितना भी मैप है ना, मैंने सारा मैप को खोज डाला था, लेकिन आखिरकार मुझे वो वाली जगह मिल गई, वहाँ पर हमारे प्रभु श्री राम का मंदिर बन सके। सामने वाला जो रास्ता था ना वो शॉर्ट है, लेकिन भाई क्या होता है ना, वहाँ पर काफ़ी सारा वाहन चलता है इसलिए, और साथ में वो शहर के बीच में होके जाता है, तो वहाँ पे काफ़ी प्रॉब्लम होता है गाड़ी को चलाने में। और मैं इतना परफेक्ट वाला ड्राइवर नहीं हूँ, आप यहाँ पे खुद देख पा रहे हो। लेकिन भाई सीधा रास्ता मिल जाए इसीलिए मैं इस वाले रास्ते से लाया हूँ, ताकि मैं अपनी कार को थोड़ा बहुत उड़ा सकूँ। लेकिन भाई कार को भगाना नहीं है, हमको आराम से जाना है, राम मंदिर तक पहुँचना है। अभी आप ये वाला जो रास्ता देख पा रहे हो ना, काफ़ी ज़्यादा परफेक्ट है, इतना ज़्यादा वाहन नहीं चलता है, लेकिन फिर भी हमको संभल कर चलना होता है। अभी यहाँ पे काफ़ी खतरनाक भाई मोड़ आ गया है, लेकिन भाई इस मोड़ से बचना पड़ेगा। तो देखो भाई ये सिर्फ हमारे राम जी की कृपा है, गाड़ी पलटी नहीं है भाई, दो चक्कों पे घूमकर वापस से खड़ी हो गई भाई, ये चमत्कार है भाई। मैं इस वाले रास्ते से पहली बार आ रहा हूँ भाई, मुझे पता होता तो मैं शॉर्ट में ही चला जाता, इतना ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता। एंड ये वाला जो रास्ता है ना काफ़ी ज़्यादा लंबा पड़ गया है मेरे लिए अभी, ठीक है, लेकिन नेक्स्ट टाइम आपको जो दर्शन कराऊंगा ना वो शॉर्ट में जाके बताऊंगा। तो अभी देखो ये वाला जो सिटी है ना वो इतना ज़्यादा बड़ा नहीं है, लेकिन इसमें जो सड़क है ना वो मुझे थोड़ा गड़बड़ लगा है भाई, काफ़ी ज़्यादा मोड़ है इसमें सड़क में। एंड मेरा जो कार है भाई काफ़ी ज़्यादा स्पीड में है। ओ भाई बच गए बाल बाल, चलो किसी का नुकसान नहीं हुआ है, किसी को कुछ भी हानि नहीं पहुँचा, लेकिन जो गाड़ी है ना उसमें थोड़ा सा स्क्रैच आ गया है। गाड़ी की टेंशन ना लो, गाड़ी तो हमारे पास काफ़ी सारा है। अगर ये वाला गाड़ी रास्ते में कहीं पर भी ख़राब हो जाता है तो हम दूसरा गाड़ी मंगा लेंगे, लैम्बोर्गिनी। लेकिन भाई क्या होता है ना, हम राम मंदिर जा रहे हैं तो ऐसा कोई प्रॉब्लम होने वाला नहीं है। अभी हमारे प्रभु का जो मंदिर है ना वो लेफ्ट साइड में है, तालाब के पास में, लेकिन मैं आपको थोड़ा आगे जाके एक पार्क दिखाता हूँ। ये वाला जो पार्क है ना भाई काफ़ी ज़्यादा सुंदर है, अगर कभी भी आप इधर आओ तो इस वाले पार्क में ज़रूर जाना। जैसे कि आप इसका जो दरवाज़ा देख रहे हो ऑटोमेटिकली खुल जाता है, लेकिन अभी मैं आप लोगों को पार्क के अंदर नहीं घुमाने वाला हूँ क्योंकि इसमें मुझे इतना ज़्यादा मज़ा नहीं आ रहा है। अभी मैं जन्नत लेकर चलता हूँ आपको हमारे प्रभु श्री राम अयोध्या मंदिर। तो यहाँ पे देखिएगा सामने ही मंदिर है, जस्ट सामने। तो यहाँ पे भाई थोड़ा सा स्क्रैच फिर आ गया गाड़ी में, कोई दिक्कत नहीं है भाई, चलता है। एंड अभी देखो सामने इधर की साइड एक तालाब है, लेकिन भाई जिस जगह पे मंदिर बना है ना वो काफ़ी ज़्यादा मुझे मतलब अमेजिंग लगा है, क्योंकि वहाँ पे कोई ज़्यादा चहल पहल नहीं है एंड काफ़ी ज़्यादा मज़ेदार है। अरे भाई अभी पानी में गाड़ी चला गया है, लेकिन भाई पानी में कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि इतना ज़्यादा गहरा तालाब नहीं है। और भाई ये मैंने काफ़ी मेहनत के बाद मुझे पता था यहाँ पे तालाब है और यहाँ पे काफ़ी सुकून भी है, क्योंकि इस जगह पे हमारा जो मंदिर है ना काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग लगेगा। अभी आपको बताता हूँ भाई जो घाटी है ना उसके थोड़ा ऊपर है।
और यहाँ पे मैंने काफ़ी मेहनत के बाद जगह को ढूंढा है। साथ में अभी मुझे ज़्यादा दूर नहीं जाना है। अभी देखो यहाँ पे क्या लफड़ा हो गया है। मैं यहाँ पे ब्रेक जैसे ही लगाता हूँ ना गाड़ी का, तो यहाँ पे देखिएगा मैंने इस बंदे को यहाँ से उतारा गाड़ी में से, तो एक बार फिर चमत्कार देख लो भाई, बंदा भाई नीचे नहीं गिरा है, ओनली गाड़ी के मॉडल पे गिरा है। और अभी तो भाई देखो एक बार भी उठ गया। उसके बाद मैंने सोचा भाई इसको उतार दूँ नीचे, भाई कांच तो गाड़ी का फूट गया है सारा। अभी देखो इधर से कुदाऊंगा तो फिर एक बार फिर से गिरेगा, तो मैंने सोचा इसको मॉडल पे कुदा दूँ, तो भाई देखो मॉडल पे जैसे कूदा फिर भी नीचे नहीं गिरा है। ये अजीब है भाई, मैं पहली बार देख रहा हूँ ऐसा। तो अभी यहाँ से आसानी से उतर गया है। अभी देखो जो घाटी है ना, जस्ट उसी के ऊपर मंदिर है हमारे प्रभु श्री राम जी का। अभी भाई मुझे स्लो मोशन में चलना पड़ेगा तभी मज़ा आएगा। अब देखो भाई मैंने एक दो घंटे इस गेम में खर्च किया था, मैंने काफ़ी सारा जगह देखा था, लेकिन ये वाला जो जगह है ना वो काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग है। फिर मैंने अपना दिमाग लगाया और इसी जगह को मैंने चुना है। और अभी देख लो भाई प्रभु श्री राम जी का मंदिर इस जगह पे कितना ज़्यादा अमेजिंग लग रहा है। मुझे तो भाई प्रभु का एक झलक मिल जाए वो काफ़ी है भाई। एडिटिंग मैंने जितना हो सका था अपनी तरफ से पूरा किया है, लेकिन भाई Comment में ज़रूर बताना आपको कैसा लगा है। और आप सबका धन्यवाद जो आपने प्रभु का एक झलक पाने के लिए यहाँ तक वीडियो को देखा है। Comment में ज़रूर बताना कौन कौन ने ये वाला झलक देखा है।